Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पे कि जो मेरा TYPING TEST हुआ था पहली बार उसकी ओरिजिनल कॉपी एंड जो इस बार TYPING TEST हुआ उसकी ओरिजिनल कॉपी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ और किस तरह का एक्सपीरियंस रहा था पहली बार और इस बार, उसके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। उससे पहले आपने क्या करना है कि प्लीज़ जो आप कमेंट करते रहते हो वीडियोज़ में, तो वहाँ पे आपकी क्वेरीज़ और क्वेश्चन को सॉल्व करना काफ़ी मुश्किल होता है, लंबी प्रोसेस हो जाती है। तो प्लीज़ टेलीग्राम पे जुड़िएगा। टेलीग्राम का चैनल का नाम है हिमाचल अंडरस्कोर ज्ञान, वहाँ पे जुड़ें और वहाँ पे आप मैसेज कर दें और मैं वन टू वन आपको मैसेज करके आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दूंगा और हो सके तो मैं फ़ोन के माध्यम से भी आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दूंगा। तो प्लीज़ वहाँ पे आप जुड़ सकते हैं और क्वेश्चन आप पूछ सकते हो, ठीक है। अब हम डिस्कस करते हैं TYPING TEST 2019 में सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या हुई थी सब पहली बार कि यूट्यूब में कोई भी वीडियोस नहीं थी उस टाइम में। तो आप इस टाइम में देख सकते हो कि कितनी हज़ारों चैनल हैं, हज़ारों वीडियोस आपके लिए अवेलेबल है। आप हर एक क्वेश्चन पूछ सकते हो कि चेयर कैसी है, टेबल कैसा है, स्टैंड है कि नहीं है, लैब में किस तरह का इन्वायरमेंट है, मतलब हज़ारों क्वेश्चन आप पूछ सकते हो। उस टाइम में तो जब मैंने TYPING TEST दिया था तो मैं कहीं से भी कहीं क्वेश्चन पूछ नहीं सकता था। जस्ट दो चीज़ें मुझे पता चली थी, एक तो 1500 स्ट्रोक और 15 गलतियाँ, ये बड़ी मुश्किल से पता चली थी और इसका प्रैक्टिस करके हम चले गए थे TYPING TEST देने के लिए। तो उसका मैं लैब का आपको थोड़ा सा ये बताता हूँ एक्सपीरियंस कि पहली बार जब दिया तो एक तो मैं जब TYPING TEST शुरू हुआ तो नर्वस और हाथ कांपने स्टार्ट हो गए, तो पहले ही गलती स्टार्ट हो गई थी। तो आप देख सकते हैं जब मैंने हाफ तक लिखा तो ठीक जा रहा था, पाँच मिनट के बाद मुझे लगा कि मैं 1500 स्ट्रोक टाइप नहीं कर सकता हूँ, ये मुझे लगा, वहाँ पे फील हुआ। तो मैंने क्या किया, अपनी स्पीड इंक्रीज़ की, स्पीड को इंक्रीज़ किया, फिर आप देख सकते हो गलतियाँ स्टार्ट होगी, ठीक है। तो आपकी गलतियाँ फिर स्टार्ट हो जाती है। ये, ये क्यों होता है, क्योंकि आपके घर में भी आपकी इतनी स्पीड नहीं होती है, इसलिए आप ज़्यादा स्पीड के चक्कर में फिर गलतियाँ स्टार्ट हो जाती है। तो ये चीज़ मेरे साथ हुई थी और लाइन भी मेरे मुझसे स्किप हुई थी। तो ये था मेरा पहली बार का एक्सपीरियंस और मैंने चेक करी थी अपनी गलतियाँ। उसके बाद मैंने नहीं देखा था इस पेपर को, मुझे पता लग गया था कि अब मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है। स्टूडेंट्स को खुद पता चलाता है पहली बार ही कि उसका TYPING TEST क्लियर होगा या नहीं होगा, ठीक है। तो ये था पहली बार का एक्सपीरियंस और इस बार का आप देख सकते हो कि ये इस बार हुआ था। तो ये मैंने TYPING TEST दिया था। नर्वस हम होते हैं पर उतना नहीं होते हैं कि जितना पहली बार होते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कुछ गलतियाँ यहाँ पे देखने को मिल रही हैं कि मुझे दिखी नहीं तो मैं इनको भी ठीक कर लेता। और मैंने यहाँ पे दो हज़ार इक्कीस सौ के आसपास स्ट्रोक यहाँ पे मैंने टाइप किए हैं। तो यहाँ पे भी मुझे क्या लगा था, पाँच मिनट के बाद मुझे ऐसा फील हुआ था कि मैं पंद्रह सौ स्ट्रोक पहले नहीं कर पाऊँगा, पर मुझे इतना भरोसा था कि मैंने प्रैक्टिस कर रखी थी कि मैं दस मिनट में आराम से सतारह सौ अठारह सौ स्ट्रोक कर लेता हूँ, ठीक है। तो वो उस चीज़ को मैंने प्रेशर को झेल लिया था वहाँ पे और आराम से ईजिली से मैंने इतने स्ट्रोक कर लिए थे वहाँ पे। तो आपको क्या करना है कि बस उस दस मिनट में ना आप उस प्रेशर को झेल जाते हो ना, तो फिर आप जीत के आते हो। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, उस दस मिनट के जो आप प्रेशर स्टूडेंट्स झेल नहीं पाते हैं, मैक्सिमम उनको प्रॉब्लम ज़्यादा आती है जो पहली बार जाते हैं, ठीक है। तो ये बड़ी वहाँ पे समस्या रहती है। तो गाइज़ ये था कुछ मैंने जो पहली बार का एक्सपीरियंस आपके साथ ये शेयर किया है। कॉपीज़ ये हैं ओरिजिनल कॉपीज़, तो ये आप देख सकते हैं। एंड प्लीज़ टेलीग्राम पे जरूर जुड़िएगा, वहाँ पे मैं हर एक नोटिफिकेशंस, इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन शेयर करता रहता हूँ। तो बस यही था। तो वीडियो कैसी लगी तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा एंड मिलता हूँ नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।